ओम शांति।
कहा जाता Man khush to Jahaan khush। मन ठीक होगा तो शरीर का रोग भी महसूस ही नहीं होगा। तो तन तो चाहे कैसा भी हो, Man khush तभी हो सकता है जब आपके मन में बाप बसा हुआ होगा, तब आपका मन khush हो सकता है। तन की बीमारियां तो लगेंगी ही लगेंगी, किसको नहीं लगी? यहाँ जितने बैठे हैं कोई ऐसा है जिसको कोई तन की बीमारी ना हो? अंदर खाते में सारे ही बीमार, किसी की कोई समस्या है, किसी की कोई। देखो क्या जमाना आ गया कि हर कोई बीमार है। कि मन कभी आपका बीमार ही ना, मन तो कभी बीमार नहीं हो सकता। और ज्यादातर आज की डेट में तन की बीमारी कम है, मन की बीमारी ज्यादा है। कहाँ शरीर बीमार होता है, ये कॉस्ट्यूम बीमार होते तो समझ भी आती है, यहाँ पे वो सूक्ष्म चीज बीमार है जो कभी बीमार ही नहीं हो सकती थी, वो चीज बीमार है। जरा सा ही कोई नेगेटिव थॉट या संकल्प ऐसा कुछ भी आ गया तो बस वही बीमारी शुरू। अभी अभी बुखार चढ़ जाएगा, देखो अभी अभी, माना इतनी काबिलियत आ गई इंसान के अंदर कि अगर आप 15-20 मिनट अगर एक ऐसा थॉट इमर्ज करते जाएंगे करते जाएंगे, आधे घंटे के बाद आपको फीवर आ जाएगा। सोचो, मन के अंडर तन, इतना मन का प्रभाव है इसके तन के ऊपर। वरना कोई ज्यादा से ज्यादा बीमारियां शरीर की कम है, मन की ज्यादा है। और मन के जो विशेषज्ञ हैं, माना डॉक्टर हैं, उनके हॉस्पिटल भरे रहते हैं। लोग जा रहे हैं डिप्रेशन की दवाइयां लेने। किस बात का डिप्रेशन है? बस सोच चलती जाती चलती जाती चलती जाती, ब्रेक ही नहीं। अब उन्हें यही नहीं पता ब्रेक है कहाँ, लगी कहाँ। माना आप साइकिल पे बैठे हो, बाइक पे बैठे हो, किसी चीज पे बैठे हो, अब ब्रेक का ही नहीं मालूम तो फिर चढ़ तो गए उसके ऊपर, अब ये ब्रेक ही नहीं पता तो गिरेंगे ही। तो ये मनुष्य का हाल हो रहा है, उसको मन की स्थिति के बारे में पता ही नहीं कि मन की ब्रेक है कहाँ, कि क्या सोचना है, कैसे सोचना है, वो ब्रेक ही नहीं है, इसलिए वो मन बीमार ही रहता है, ग्रसित रहता है। जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है उसके चलते उसका जंजाल खड़ा हो जाता है, पूरा खानदान ही आ जाता है उसका। लास्ट में आके मैं किसी लायक नहीं, मैं नालायक हूँ, ये तो वो स्वीकार नहीं करता, लेकिन मैं किसी लायक नहीं। 2-3 दिन के बाद तो नॉर्मल होना ही पड़ेगा भाई, क्योंकि आत्मा शांत स्वरूप है, ये तो मानते हो। तो आप कितनी देर तक अशांत रह लोगे?
तो शांति तो उसका गहना है ही है, तो उसे शांत होना पड़ता है, तो वो उसकी वो नेचुरल अवस्था है। आपको क्रोध आएगा, क्रोध आएगा, रावण का वो संप्रदाय है, वो आपको दे के चला जाएगा, उतना क्रोध आएगा, इतना क्रोध आएगा, लेकिन आप भुगते रहेंगे, भुगते रहेंगे, लास्ट में क्या होएगा, शांत तो होना ही पड़ेगा, क्योंकि आत्मा का संस्कार है, आत्मा का स्वभाव है शांति। तो इसीलिए जब हमारे अंदर ज्ञान की कमी होती है तो मन ज्यादा बीमार रहता है, मन में अच्छे विचार ही नहीं आते, तो तन की बीमारी तो इतनी हावी नहीं होती है जितनी मन की बीमारी हावी होती है। और इसलिए Baba ने कहा Man khush to Jahaan khush, इसलिए मन को खुश रखो। वैसे भी हमें वरदान भी मिला हुआ है कि मन मना भव, यानी कि मन को बाप में लगाना है। इसीलिए फालतू की चीजों में मत जाओ। शरीर में ऊपर नीचे होता है तो चलता है, लेकिन उसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना।